Yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Institute of Banking Personnel Selection IBPS की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है, फुल टाइम परमानेंट सरकारी नौकरी आपकी रहने वाली है। इन टोटल 6432 अपने आप में बम्पर वैकेंसी निकाल रहे हैं। यस, एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, बी बी टेक अगर आप हो, एनी ब्रांच हो, कोई और ग्रेजुएशन किया है आप अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सीटीसी भी अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं, 57,000 रुपीज़ पर मंथ। इसका डिस्ट्रीब्यूशन भी बता देता हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है और ना ही इस पीडीएफ में दिया है, बट अगर आप चेक करते हो कि प्रीवियस बैच को क्या मिला है तो यहाँ पर बेसिक पे 36,000 है, फिर उसके ऊपर special allowances, DA, CCA, learning allowances, DA, HRA और ग्रॉस सैलरी आपकी 57,000 रुपीज़ के आसपास बन जाती है। ठीक है, चलिए अब डिटेल में बात करते हैं। ये ऑफिशियल पीडीएफ है और सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैंने हाईलाइट कर दिए हैं ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। बहुत बड़ी पीडीएफ है तो ये आप यहाँ पर ध्यान से देखना, एक एक करके मैं सारे पॉइंट्स रखने वाला हूँ। सबसे पहले कौन कौन से बैंक यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सारे के सारे सरकारी बैंक पार्टिसिपेट कर रहे हैं। Bank of Baroda, bank of India, Maharashtra, Canara bank, आप देख सकते हो इतने सारे बैंक्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होने वाला है? स्टार्ट हो चुका है सेकेंड अगस्त से। कब तक चलेगा? ट्वेंटी सेकेंड अगस्त तक चलने वाला है। ठीक है, और एग्जाम्स कैसे क्या होने वाला है, इनके तरफ से एग्जाम होगा, पहले प्रिलिमिनरी एग्जाम, उसके बाद मेंस एग्जाम, उसके बाद इंटरव्यू, फिर जा करके आपको नौकरी मिलने वाली है। तो आपका जो प्री एग्जाम है वो अक्टूबर में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। मेंस का डेट उन्होंने टेंटेटिव कहा है नवंबर में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, और जो इंटरव्यू है वो आपका जनवरी या फरवरी 2023 में एक्सपेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो मुझे लगता है सारी चीज़ें क्लियर है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो सबसे पहले तो यार ये क्योंकि सरकारी नौकरी है तो आप इंडिया से बिलोंग होने चाहिए, सिटीजन ऑफ इंडिया, या फिर नेपाल भूटान भी चल जाएगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। सेकंड, एज लिमिट के बारे में बताया गया है मिनिमम 20 इयर्स, मैक्सिमम 30 इयर्स। ये मैक्सिमम में रिलैक्सेशन आपको मिल जाता है अगर आप S C, S T, O B C, P W D, ex serviceman candidates हो। ठीक है, तो मुझे लगता है ये चीज़ें क्लियर हो चुकी है। अब बात करते हैं डिग्री कौन सी होनी चाहिए। जो डिग्री है यहाँ पर कहा गया है graduation in any discipline from a university recognised by the government of India, आप अप्लाई कर सकते हो, और आपके पास marks sheet and degree certificate दोनों ही आ जाना चाहिए। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अक्सर फाइनल ईयर वाले बच्चे कहते हैं सर हमारा क्या, तो अगर आपके पास है हाथ में, ठीक है, बिफोर ट्वेंटी सेकेंड अगस्त, तो आप अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अच्छा अब आगे लेकर चलता हूँ, बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस रिजर्वेशन के बारे में बताया है कि कैसे क्या अवेल करना है। सबसे इंपॉर्टेंट है सिलेक्शन प्रोसेस यानी एग्जामिनेशन। तो आपका प्री एग्जामिनेशन होगा। प्री के अंदर तीन सेक्शन है, इंग्लिश जिसके अंदर 30 क्वेश्चन 30 मार्क इंग्लिश में ही होगा, 20 मिनट आपको दिए जाएंगे। सेकंड आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स।
इंग्लिश हिंदी दोनों आपके पास सुविधा है और 20 मिनट आपको दिए जाएंगे। नेक्स्ट है रीजनिंग एबिलिटी, 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स, इंग्लिश हिंदी की सुविधा है, 20 मिनट आपको दिए जाएंगे। तो 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स का पेपर रहने वाला है। इसके बाद ही आपका डिसीजन या कमेटी डिसाइड करेगी कि किसका कट ऑफ क्लियर हुआ है और किसको आगे भेजना है। तो अगर आप प्री में बढ़िया परफॉर्म करते हो तब मेन की अपॉर्चुनिटी मिलती है। और मेन के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हो 5 इन टोटल सेक्शन है। पहला सेक्शन है reasoning and computer aptitude, 45 question 60 marks, एक घंटा आपको दिया जाएगा। नेक्स्ट है banking awareness general economy, 40 question 40 mark 35 minutes आपको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट है इंग्लिश, उसके बाद है data analysis and interpretation, respective आप देख सकते हो मार्क्स एंड टाइमिंग। तो टोटल आपका 155 क्वेश्चन होगा, 200 मार्क आपको मिलने, मतलब आउट ऑफ टोटल, uh, 200 मार्क्स आपको पेपर लिखना है और 3 घंटा आपको दिया जाएगा। उसके बाद, uh, English language letter writing and essay, दो क्वेश्चन 25 मार्क्स, इंग्लिश, uh, यहाँ पर 30 मिनट्स आपको दिए जाएंगे। ठीक है जी, तो ये था आपका मेंस एग्जामिनेशन के बारे में। मनी मन अगर सोच रहे हो सर नेगेटिव मार्किंग है क्या, बिल्कुल नेगेटिव मार्किंग है, यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, तो तुक्के नहीं मार सकते। वैसे टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो ऑल ओवर इंडिया है, तो ये पैन इंडिया एग्जाम होता है। और marks obtained in the online mains exam only be consider for the shortlisting for interview and for the final merit list. तो मेंस में आपने जितना स्कोर किया है उसी पर आपका फ्यूचर डिसाइड होगा कि इंटरव्यू में आपको बुलाया जाएगा या नहीं, और आपकी मेरिट लिस्ट में जो रैंकिंग होगी उसी से डिसाइड होगी। ठीक है, तो जो प्री एग्जाम है वो तो जस्ट एक, अ, कहते हैं ना फनल में अगर बहुत सारे लोगों को एलिमिनेट करना है तो एक प्रोसेस है प्री, बट मेन जो है वो मेन है। चलो आगे लेकर चलता हूँ, बात करते हैं लिस्ट ऑफ द डॉक्यूमेंट्स। तो यहाँ पर आप डिटेल में देख सकते हो, पीडीएफ की लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आराम से डिटेल में देखना और एक एक करके सारी चीज़ें भरना, क्योंकि अगर कुछ भी गड़बड़ करते हो तो फिर बाद में दिक्कत हो जाती है। ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम कुछ गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना। अच्छा, बात करते हैं how to apply. How to apply के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन है, ठीक है, मैं लिंक्स भी दे दूंगा ऑफिशियल वेबसाइट की, जा करके आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हो क्या क्या चीज़ें किस फॉर्मेट में अपलोड करना है, वापस से बताया गया है। दुखद बात यह है एप्लीकेशन फीस थोड़ी सी महंगी है, थोड़ी नहीं मैं कहूँगा महंगी ही है। ठीक है, जनरल वालों के लिए 850 इंक्लूसिव जीएसटी है और S C S T P W D candidates के लिए वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ रखा गया है। और ये ऑनलाइन मोड से आपको पे करना है, उसके बारे में भी ऊपर बताया गया है। And yes, procedure for applying online form वापस से बताया गया है। यहाँ पर मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन है, वो मैंने स्टार्ट में ही बता दिया था। ठीक है, चलो अब नीचे लेकर चलता हूँ और कुछ इंपॉर्टेंट डेटा तो आप देख सकते हो बहुत सारा रिजर्वेशन के बारे में बताया गया है। ये एक इंपॉर्टेंट डेटा है कि कौन से बैंक में कितनी वैकेंसी है। तो टोटल आप देख सकते हो 6432 वैकेंसी है। एंड यस, जो आपका प्री एंड मेंस एग्जाम है उसका जो सेंटर है कहाँ कहाँ पर होगा आप देख सकते हो, अंडमान निकोबार, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, बिहार, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दादरा एंड नगर हवेली। तो आप बहुत सारा यहाँ पर आप देख सकते हो स्टेट कहा गया है, सो इट्स गुड, तो आप सभी को दिक्कत नहीं होगी। एंड, uh, जो कुछ एनेक्शर्स है, एनेक्शर 3, अ, कैसे क्या डॉक्यूमेंट स्कैन एंड अपलोड करना है, कौन से फॉर्मेट में, कौन से साइज़ में, क्या क्या चीज़ें चाहिए, एकदम वापस से यहाँ पर बताया गया है। एंड यस, मुझे लगता है दैट्स इट फॉर टुडे। अगर वीडियो पसंद आती है ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे ही ऑथेंटिक Job Updates के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Up till then take care, bye bye for now, see ya.